परिचय प्रिया की माँ सिक्किम के मानचित्र को देख रही हैं। प्रिया जानना चाहती है कि वह ऐसा क्यों कर रही हैं। उसकी माँ से बताती हैं कि वह अगले सप्तह पूरे परिवार के साथ सिक्किम घूमने की योजना बना रही हैं। वह चाहती हैं कि यह यात्रा सभी के लिए यात्कार बने। इसलिए वह योजना बना रही हैं। वह सिक्किम के विभिन क्षेत्रों, उनकी स्थिती, उनके बीच की तूरियादी को पता करने में मान्चित्र का प्रयोग करेंगी। आओ, मान्चित्रों के बारे में विस्तार से जानते हैं। आओ, सीखें! मान्चित्र, दिशा सूजक, मान्चित्र कला और मान्चित्र वली यानि एटलस को परिभाशित करना, राजनैतिक और भौतिक मान्चित्रों में अंतर करना। मान्चित्र एक मान्चित्र प्रित्वी की सतह के कुछ हिस्सों को आरेखित रूप से दर्शादा है। यह संसार के देशों, उनकी राजधानियों, शहरों तथा कस्पों आदी को दर्शादा है। यह प्रित्वी की विभिन भूक्रितियों और जलनिकायों को भी दर्शाता है. मान्चित्रों में नदियों और पहाडों को दर्शाने के लिए चित्रों तथा संकेतों का प्रयोग किया जाता है. ये चित्र और संकेत प्रतीक कहलाते हैं. कुछ साधारन प्रतीक जो की मानचित्रों में प्रयोक किये जाते हैं निमने हैं सडकों को दर्शानी के लिए काली रेखाएं, नदियों के लिए नीली रेखाएं, मैदानों के लिए हरा रंग, मुखे आवासों के लिए बिंदू, दमकल केंद्रों यानि फायर स्टेशनों के लिए अगनी शमकों यानि फायर मैन की टोपी चुम्बिकिये दिशा सूचक यानि कमपास चुम्बिकिये दिशा सूचक एक साधारन यंत्र है, जो कि हमें किसी स्थान की इस्थिती बताने में सहायता करता है इसमें एक लंब भी सुई होती है सुई के एक भाग पर N का निशान होता है जो की उत्तर दिशा को दर्शाता है इससे कोई फर्क नहीं पड़ता है कि आप प्रित्वी पर कहां है चुम्ब कि ये दिशा सूचक की सुई हमेशा उत्तर दिशा को ही दर्शाएगी इस प्रकार कोई भी उत्तर दिशा की साहिता से अन्ने दिशाओं को जान सकता है मानचित्र कला मानचित्र को बनाने की विज्ञान मानचित्र कला कहलाती है वह व्यक्ति जो मानचित्र बनाता है मानचित्र कार कहलाता है पुराने दिनों में मान्चित्रों को हाथ से बनाया जाता था हाथ से मान्चित्र बनाना एक कठिन प्रक्रिया थी और इसमें समय भी अधिक लगता था हाथ से बनाय हुए मान्चित्र में गलतियां भी होती थी परन्तु आजकल मान्चित्र कम्प्यूटर सौफ्ट्वेर की साहता से बनाए जाते हैं इसलिए ये ज्यादा सही होते हैं आओ खेलें नीचे दिये गए विकल्पों में से सही शब्दों को उठा कर तथा उन्हें संगत स्थानों पर रख कर वाक्यों को पूरा करें मान्चित्रवली यानि एटलस मान्चित्रवली मान्चित्रों तथा लेखा चित्रों का एक संग्रह होता है एक मान्चित्र वली में मान्चित्र संसार के विभिन स्थानों की भोगोलिक जानकारी देते हैं एक मान्चित्र वली में लेखा चित्र हमें किसी विशीश स्थान की जानकारी जैसे की जनसंख्या, समुद्रिस्तर, फसल की पैदावार आधी देते हैं मान्चित्र दू प्रकार के होते हैं, राजनेतिक और भातिक आओ इनके बारे में विस्तार से जाने राजनेतिक मान्चित्र राजनीतिक मान्चित्र एक ऐसा मान्चित्र है जिसकी रेखाएं देशों, प्रदेशों तथा केंदर शासित प्रदेशों को दर्शाती हैं. इसका उद्देश राजनीतिक सीमाओं को दर्शाना है. उधारण के लिए संसार का राजनीतिक मानचित्र सभी देशों तथा उनकी राश्थानियों को दर्शाता है. ठीक इसी प्रकार योरोप का राजनीतिक मानचित्र राजनीतिक सीमाओं के साथ साथ योरोप में पाए जाने वाले सभी देशों के नाम तथा उनकी राश्थानियों को भी दर्शाता है इस प्रकार राजनीतिक मान्चित्र संसार को अच्छी तरह से समझने में हमारी सहायता करते हैं आओ खेलें बच्चो अब समय है एक गतिविधी का मान्चित्र में महाद्वीपों को देखने के लिए उनके उपर माउस ले जाएं भौतिक मान्चित्र भौतिक मान्चित्र किसी क्षित्र की भौतिक विशेष्टाओं जैसे की परवद, नधियों तथा झीलों आधी को दर्शाते हैं प्राया भौतिक मान्चित्र में जल निकायों को नीले रंग से दर्शाया जाता है विभिन रंगों का प्रयोग विभिन उभारों को दर्शाने के लिए किया जाता है जैसे कि हरा रंग निचले उभार के लिए तथा नारंगी या कथई रंग उच्च उभारों के लिए प्रयोग किया जाता है उधारण के लिए अफ्रीका का भौतिक मांचित्र दर्शाता है कि अफ्रीका महादीब पश्चिम में अटलांटिक महासागर और पूर्व में हिंद महासागर के बीच में इस्थित है अफ्रीका महादीब ये भी दर्शाता है कि इसकी उत्तरी पूर्वी सीमा लाल सागर से लगी हुई है हमने क्या चड़जा की? एक मान चित्र पित्वी की सतह के कुछ हिस्सुं को आरेकित रूप से दर्शाता है चुम्ब की ये दिशा सूचक यानि कमपास एक साधारन यंत्र है जो उत्तर दिशा को दर्शाता है मान चित्र कला मान चित्र बनाने का विज्ञान है मान चित्र वली यानि एटलस मान चित्रों तथा लेखा चित्रों का एक संग्रे है राजनीतिक मान्चित्र एक ऐसा मान्चित्र है जिसकी रेखाएं देशों, प्रदेशों तथा केंद्र शासित प्रदेशों को दर्शाते हैं भौतिक मान्चित्र किसी क्षेत्र की भौतिक विशेष्टाओं जैसे की पर्वत, नदियों तथा झीलों आधी को दर्शाते हैं.